हेलो फ्रेंड्स, मैं हूँ सरस्वती और सरस्वती के Saras Kitchen में आप सबका बहुत बहुत स्वागत है। तो फ्रेंड्स, बहुत अच्छी रेसिपी बना रही हूँ आज, तो जिसको नाम है खस्ता masalastick. तो जिसके बनाने के लिए लेंगे दो कटोरी बेसन, मैदा, सॉरी मैदा, और इसे अच्छे से छान लेंगे। छानना बहुत इंपॉर्टेंट होता है। आप देख सकते हो, कुछ जब छानते हैं तो कुछ ना कुछ ज़रूर थोड़ा सा निकल जाता है इसमें। इसमें डालेंगे थोड़ी सी अजवाइन, आधे चम्मच के करीब है। इसे इस तरह से क्रश करके जब हम डालते हैं ना तो इसका फ्लेवर बहुत अच्छा आता है। थोड़ा सा नमक हमने इसमें ऐड कर दिया है और डालेंगे रिफाइन ऑयल। तो पहले हम इसमें डाल देते हैं चार चम्मच, तीन हो गया, ये देखिए चार चम्मच, चार चम्मच हमने डाल दिया है इसमें। अब इसे हम अच्छे से मिला देंगे। मिलाना बहुत इंपॉर्टेंट होता है फ्रेंड्स, ये बहुत ही ख़ास स्टेप है, तो ज़रूर इसे मिलाइएगा अच्छे से। तो हमें कम लग रहा है ना, तो दो चम्मच हम और ऐड कर रहे हैं रिफाइन ऑयल इसमें। तो इस तरह से हम मिला देते हैं सभी को अच्छे से। खस्ता करने के लिए मोयन लगाते हैं। तो जब हमारा मोयन तैयार हो जाता है तो ना ये ही हमें इसे पता कैसे चलेगा, तो आप इस तरह से मुट्ठी बनाइए और मुट्ठी बंध जाता है तो समझ लीजिए हमारा मोयन बिल्कुल तैयार है। ये कटोरी पानी ले रहे हैं, थोड़ा थोड़ा करके हम आटा लगाएंगे, ज़्यादा ज़्यादा नहीं करना, थोड़ा थोड़ा डालेंगे तो हमारा आटा बिल्कुल तैयार होगा। हमें आटा बिल्कुल मीडियम लगाना है, ना तो पूड़ी जैसा थोड़ा टाइट जो होता है, ना तो हम चपाती जैसा सॉफ्ट, मीडियम आटा हमें लगाना, ना तो सॉफ्ट ना तो हॉट। तो इस तरह से हमारा आटा बनके तैयार हो चुका है। अब इसे क्या करेंगे, दूसरे बर्तन में रख देते हैं। और देखिए पानी इतना हमारा बच गया है, जितना हमने लिया था एक कटोरी पानी ना, तो इसमें थोड़ा सा पानी बच गया, आप देख सकते हो। और इस दूसरे बर्तन में रख के थोड़ा सा ऊपर से रिफाइन ऑयल लगा के और इसे रख देंगे साइड में रेस्ट के लिए, तब हमारा आटा बिल्कुल तैयार हो जाएगा। अब हम इसका मसाला बना के तैयार कर लेते हैं। तो इसके लिए ले रहे हैं मूंग दाल, मूंग दाल नहीं सॉरी, मूंग वाली जो हमारी नमकीन होती है वो है, और एक कटोरी मिक्स नमकीन, एक कटोरी भुजिया नमकीन, थोड़ा सा काजू है, काजू ऑप्शनल है, आपको पसंद है तो डालिए वरना स्किप कर दीजिए। थोड़ी सी नमक ऐड करा, थोड़े सा धनिया पाउडर, थोड़ी सी हम डाल दिए इसमें लाल मिर्च पाउडर, एक चम्मच चाट मसाला। चाट मसाला आपके पास नहीं है तो आमचूर पाउडर भी इसमें ऐड कर सकते हो आप। और ये देखिए बढ़िया से हमने इसे पीस लिया है, बहुत बारीक नहीं किया है, हल्का सा दरदरा है, जैसे सूजी होता है ना मोटी वाली, बस उसी फॉर्म में हमने इसे पीसना था। तो पीस के हम दूसरे बर्तन में इसे ट्रांसफ़र कर दे रहे हैं। अब चलते हैं आटा की तरफ, जहां हमने आटा तैयार करके रखा है। और ये फ्रेंड्स बहुत टेस्टी बनते हैं, ज़रूर इसे एक बार ट्राई करिएगा। और देखिए आटा भी हमारा बिल्कुल तैयार है। चलते हैं थोड़ा सा इसे मसल देते हैं। और सबसे अच्छी बात है फ्रेंड्स, ये हम सफ़र में ले जा सकते हैं। और एक और अच्छी बात है कि हम इसे एक महीना तक स्टोर करके रख सकते हैं।
तो है ना खास चीज़ मतलब रोज़ बनाने का झंझट ख़त्म हो जाए, कम से कम पंद्रह दिन का तो बना के रख ही सकते हैं। तो इस तरह से हम पूड़ी से थोड़ा सा बड़ा बनाएँगे, जो हम पूड़ी बनाते हैं ना, थोड़ी सी बड़ी पूड़ी बेलेंगे इसका, जैसे भटूरे वगैरह बनाते हैं, और जितनी पतली हो सके आपसे उतनी पतली आप पूड़ियाँ बेल लीजिए। और इस पर एक चम्मच मसाला आराम से डालिए, जो हमने मसाला बढ़िया चटपटा सा बना के रखा है। और फ्रेंड्स, ये मसाले ना बहुत ज़्यादा चटपटे होते हैं, ज़रूर इसे एक बार खाओगे ना तो आप खुद ही कहोगे वाह जी पहले क्यों नहीं बनाया। तो इस तरह से दोनों तरफ से फोल्ड करते हुए एक अपना स्टिक बना के तैयार करेंगे। दोनों साइडों से हमने फोल्ड कर दिया, थोड़ा सा पानी लगा देंगे लास्ट में इस तरह से, ताकि अच्छे से हमारा स्टिक जब बनाएं तो ये चिपक जाए। और इस तरह रोल करते हुए जाएंगे, थोड़ी सी इसे दबा देंगे, ज़्यादा नहीं, बस थोड़ी सी। बस आप देख सकते हो हमारा एक स्टिक बनके तैयार है, है कि नहीं? आप देख सकते हो कितना सुंदर लग रहा है देखने में, इतना प्यारा। दूसरा भी बेल के आपको दिखा देते हैं। इस पर भी एक चम्मच मसाला हमने ऐड करा और इस तरह से इसे फोल्ड कर दिया, पानी लगा दिया साइड में। इस तरह रोल करते जाएंगे। आप चाहो तो इसे गोल भी बना सकते हो, लेकिन ये थोड़ा सा चपटा है ना, हमें ज़्यादा पसंद है ऐसा, तो इसलिए मैं ऐसा बना रही हूँ। तेल पहले से हमारा गर्म हो चुका है और सारा स्टिक इसमें बना के हमने डाल देना है। रिफाइंड ऑयल में हम कर रहे हैं, बेहतर इसके लिए यही रहेगा। अब उलट पुलट करके इसे हम अच्छे से पकाएंगे। और एक चीज़ और ध्यान रखना है फ्रेंड्स, जब हम इसे पकाएंगे ना, बिल्कुल लो फ्लेम पे पकाना है हमें, बिल्कुल लो फ्लेम, बिल्कुल भी लो फ्लेम, जितना हो सके उतने पे पकाइए आप। तब देखिए अंदर तक इसे हमें पकाना है, क्योंकि ये थोड़े से मोटे होते हैं जब हम रोल करते हैं, तो अगर हम तेज़ आंच पे पकाएंगे तो ये जो है ऊपर से तो जल जाएगा और अंदर कच्चा रह जाएगा। हमें बिल्कुल ऊपर भी अच्छा से पकाना है और अंदर भी, तो इसके लिए बिल्कुल लो फ्लेम पे पकाइएगा। तो आप देख सकते हो आराम से हमने पकाया, ज़्यादा से ज़्यादा बारह तेरह मिनट लगे हैं और ये अच्छे से पक गए और बहुत अच्छा कलर आया। दूसरा बैच भी हम इसमें ऐड कर दे रहे हैं और आप देख सकते हो जो हमने प्लेट में निकाल के रखा ना, कितने प्यारे दिख रहे हैं। बस इसी तरह से बस दो बैच में हमारे सारे masalastick तैयार हो जाते हैं और इसे भी हम निकाल देते हैं एक प्लेट में। कलर का कोई जवाब नहीं है, कितने प्यारे कलर आए हैं। एक तोड़ के दिखा देती हूँ, या देखिए कितने अच्छे ये बने हैं। जैसे क्रीम रोल वगैरह रहता है ना, तो बहुत अच्छे लगते हैं फ्रेंड्स। उसी तरह से ये नमकीन के रोल है, बहुत ही टेस्टी लगते हैं। ज़रूर एक बार ट्राई करिएगा। हमने कर दी प्यारी सी प्लेटिंग और थोड़ी सी धनिया की पत्ती से हमने सजा दिया। आप चाहो कैसे भी सजा सकते हो इसे। तो थोड़ा सा ज़रूर डिफरेंस है, बट बहुत अच्छे हैं फ्रेंड्स। और थोड़ा सा भी अच्छा लगे ना आज का ये वीडियो तो प्लीज़ चैनल को लाइक करिए, चैनल पे नए हैं तो सब्सक्राइब कर लें।
आज की रेसिपी थोड़ी सी भी अच्छी लगे तो वापस से वही बोलूँगी, प्लीज़ लाइक करिए। दूसरा भी मैं तोड़ के दिखा देती हूँ तो आप देख सकते हो कितना ये खस्ता बना हुआ है। बहुत बढ़िया है, बिल्कुल ये खस्ता है गरम गरम में इसे जो ठंडा होगा ना तो ये बिल्कुल और ज़्यादा खस्ते हो जाएँगे। ठंडे में जब रहते हैं गरम गरम ना तो ये कम खस्ता रहते हैं।